तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. सबसे पहले गाइस हम लोग अपनी बातों को शुरू करेंगे Backlash 2024 से, जो कि WWE के लिए काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल इवेंट रहा। एंड मेरे हिसाब से भाई हर टर्म पे ये काफ़ी सक्सेसफुल इवेंट था। एक तो रेवेन्यू वाइज काफ़ी प्रॉफिट हुआ, उसके बाद लार्जेस्ट गेट बताया गया इसको, जो कि रेवेन्यू में ही आ जाता है। एंड then crowd reaction तो आपने देखा ही देखा। तो हर तरीके से भाई Lyon France से हुआ ये वाला इवेंट काफ़ी सक्सेसफुल था। लेकिन क्या आपको पता है कि ओरिजिनली WWE के प्लान्स कुछ और थे? ये वाला इवेंट Lyon से नहीं होने वाला था, France में ही होने वाला था, लेकिन Lyon से नहीं होने वाला था। तो कहाँ होने वाला था? तो इसको लेकर अपडेट कुछ ये कहती है, Paris was indeed the first choice, but with the Olympic Games less than hundred days away, not one building was willing to accommodate them for a four day stop, counting two days for installation and disassembly. तो यहाँ पे बताया गया है कि WWE ओरिजिनली Lyon से नहीं कराने वाली थी, बल्कि पेरिस से कराने वाली थी। एंड अगर आप चैनल पे पहले से होगे तो आपको याद होगा, मैंने आपको बहुत पहले एक अपडेट बताई थी कि WWE के प्लान्स थे कि वो पेरिस में जाके एक इवेंट होस्ट करेंगे। तो ये वही वाला इवेंट होने वाला था, लेकिन क्योंकि ओलंपिक गेम्स सिर्फ मुश्किल से 100 दिन दूर है, यानी कि काफ़ी करीब है, तो एक भी बिल्डिंग, एक भी अरेना चाह नहीं रहा था कि WWE 4 दिन आके बुक कर ले उनके यहाँ पे। इसी वजह से भाई Backlash 2024 पेरिस में नहीं हुआ, because 2 दिन तो भाई इनके उसमें निकल जाते हैं कि installation and disassembly, disassembly my bad, और उसके बाद एक स्मैकडाउन आपका निकल जाएगा एंड उसके साथ में आपका निकल जाएगा Backlash. तो इसलिए 4 दिन निकल जाते हैं। तो 4 दिन के लिए कोई दे नहीं रहा था WWE को अपनी बिल्डिंग को या अरेना वगैरह नहीं दे रहा था, इसलिए पेरिस से ये लोग नहीं कर पाए, वरना पेरिस में ही करते हैं। एंड इसी वजह से ये लोग Lyon गए। I think जो होता है अच्छे के लिए होता है। क्राउड रिएक्शन भाई हमने देखा, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि पेरिस हो या फिर Lyon हो, फ़र्क पड़ता है क्राउड से। एंड क्राउड भाई यहाँ पे ओपी क्राउड थी, सबसे बेस्ट क्राउड थी ऐसा कहा जा रहा है रेसलिंग हिस्ट्री में। तो अभी के हिसाब से भाई ये है कुछ लेके अपडेट Backlash को लेके कि Backlash के प्लान्स कुछ और थे, but due to Olympics plans change कर दिए गए। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में, जो कि भाई best in the world CM Punk को लेकर। अब CM Punk ने भाई मंडे नाइट Raw में कुछ ऐसे कमेंट्स कर दिए जिससे AEW Fans तो बिल्कुल भी नहीं खुश हैं। हालांकि वो अलग बात है कि AEW Fans किसी चीज़ से भी खुश नहीं होते, लेकिन इस चीज़ से तो बिल्कुल भी खुश नहीं है क्योंकि CM Punk ने शॉट्स लिए हैं जैक पेरी के ऊपर। अभी मंडे नाइट Raw में CM Punk आते हैं तो देखो भाई CM Punk के प्रोमोज एक तो ऐसे होते हैं कि वो किसी की भी बात करेंगे तो लोगों को लगेगा कि मेरी बात हो रही है। तो CM Punk के प्रोमोज हमेशा ही कॉन्ट्रोवर्शियल होते हैं, पहले भी होते रहे एंड अभी भी होते हैं, आगे भी होते रहेंगे। CM Punk की यही पहचान है। तो CM Punk एक चोक आर्टिस्ट वाली लाइन कहते हैं, आपको मालूम होगा। एंड चोक आर्टिस्ट वाले लाइन पे एक तो उनको पॉप बिल्कुल नहीं मिलता है, क्राउड रिएक्शन नहीं मिलता है, दूसरा AEW Fans इस पर भड़क गए। पहला तो कहना है लोगों का कि भाई ये चोक आर्टिस्ट वाली लाइन क्यों कहनी है आपको टेलीविजन पे, मतलब आप जानबूझ के AEW में उंगली करते हो, जैक पेरी में उंगली करते हो, उसके बाद आपको जब कॉल आउट किया जाएगा इसको लेके तो WWE Fans बोलेंगे कि AEW उंगली करती है ये वो। उसके बाद मजाक बनाया जा रहा था AEW Fans की तरफ से कि WWE Fans ने खुद इनके फैंस ने रिएक्ट नहीं करा चोक आर्टिस्ट वाली लाइन पे। चोक आर्टिस्ट बेसिकली जैक पेरी को वो इसलिए कह रहे थे because उन पे टोनी खान ने एलिगेशंस लगाए थे कि बैक स्टेज माहौल उन्होंने काफ़ी ख़राब कर दिया था, जो फुटेज भी आपको मालूम होगा अभी रिसेंटली रिवील करी टोनी खान एंड कंपनी ने।
तो उसी चीज़ को रेफर करते हुए CM Punk खुद को चोक आर्टिस्ट कहते हैं। एंड इस चीज़ का मजाक बनाना ना AEW Fans में ही भारी पड़ गया। ये मजाक बनाते हैं कि WWE Fans ने रिएक्ट नहीं करा, तो सामने से WWE Fans मजाक बनाते हैं कि भाई हमें तो पता ही नहीं था कि किस चीज़ की बात हो रही है, यानी AEW को कोई जानता ही नहीं है, अब कोई जाने तब तो रिएक्ट करे उस चीज़ के ऊपर। दूसरा ये भी है कि AEW Fans ऐसी छोटी चीज़ों पर अगर भड़केंगे तो गलत चीज़ है, because AEW का एक भी शो ऐसा नहीं रहता है जहाँ पे भाई WWE के ऊपर शॉर्ट्स ना हो। एंड शो तो छोड़ो भाई, इंटरव्यू देख लो चाहे कुछ भी देख लो, WWE की बात ना की जाए तो कोई पता ही नहीं चलेगा कि ये AEW है। AEW की पहचान ही WWE से बनी है। एक टाइम पे था 2019-20 में जो थोड़ा बहुत AEW के लिए लोग इज्जत रखते थे, लेकिन अब तो बिल्कुल भी नहीं है। नो वन केयर्स वाला सीन है एंड AEW downfall की तरफ ही बढ़ रहा है। तो AEW Fans जो कि भड़के हैं CM Punk पे, उनके ऊपर मेरा ये कहना है भाई कि ये जो चीज़ डेली करती है AEW daily basis पे, कभी सोशल मीडिया पे, कभी इंटरव्यू में, तो कभी भाई मैचेस वगैरह में, तो कभी प्रोमोज वगैरह में, हर तरीके से, तो एक बार CM Punk ने कर दिया तो क्या दिक्कत है। खैर आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि Jey Uso and Ilja Dragunov के मैच को लेके। WWE क्या प्रॉब्लम के अंदर फंस गई है इनके मैच को बुक करके। अब आपको मालूम है अगले राउंड में इनका मैच होने वाला है किंग ऑफ the ring के लिए एंड यहाँ पे भाई ilja dragunov फेस करेंगे jey uso को एंड jey uso ilja Dragunov दोनों फर्स्ट राउंड में जीत के आ रहे हैं। अब यहाँ पे जो फैन बेस है दोनों का डिवाइड हो चुका है, आधे लोग कह रहे हैं कि ilja dragunov जीतना चाहिए तो आधे लोग कह रहे हैं jey uso जीतना चाहिए। अब यहाँ पे दोनों के लॉजिक सुनो। ilja dragunov के लिए जो लॉजिक है वो ये है कि भाई ये इतना तगड़ा रेसलर है, इतना बेटर करता है एंड ये jey uso से हारेगा। उसके बाद दूसरी तरफ का कहना है कि jey uso WWE के लिए काफ़ी प्रॉफिटेबल है, लाइक मर्चेंडाइज सेल वगैरह से काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट जनरेट करते हैं jey uso WWE के लिए। दूसरा रिएक्शन काफ़ी अच्छा मिलता है jey uso का, वो तो हमने देख ही लिया भाई कि Backlash में क्या रिएक्शन मिला उनको एंट्रेंस पे एंड अभी हर जगह पे jey uso की थीम की बात चल रही है, jey uso के एंट्रेंस की बात चल रही है, तो अब इसलिए फैन बेस डिवाइडेड है। बाकी अगर मुझे किसी को पिक करना रहेगा तो मैं पिक करूँगा भाई jey uso को, because I think मेरा ये POV है कि WWE में रेसलिंग से ज़्यादा एंटरटेनमेंट फैक्टर मैटर करता है, नहीं तो फिर WWE भी कोई भी इंडी प्रमोशन की तरह एक रेसलिंग प्रमोशन हो जाती सिंपल। तो इसलिए I think jey uso को जीतना चाहिए एंड अभी ilja dragunov को मेन रोस्टर पे और स्ट्रगल करना चाहिए मेरे हिसाब से। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि jimmy uso को लेके। jimmy uso की एक्सपेक्टेड RETURN DATE मैं आपको बताता हूँ, एक्सपेक्टेड है ठीक है, ये jimmy uso की एक्सपेक्टेड RETURN DATE है बिफोर समर स्लैम। अब एग्जैक्ट मुझे नहीं पता कि वो कितना टाइम लेंगे रिकवर होने में अपनी इंजरी से, जो कि एक अनडिस्क्लोज्ड इंजरी है, but I think I believe कि वो समर स्लैम से पहले वापस आ जाएंगे, क्योंकि मैंने डॉट्स कनेक्ट करे एंड वो ये है कि समर स्लैम के अंदर BLOODLINE का एक मैसिव मैच होगा। इससे पहले जो न्यू BLOODLINE बन रही है उसके सारे मेंबर्स जुड़ जाएंगे एंड उसके बाद ये अटैक करेंगे भाई jey uso के ऊपर। अब jey uso पर अटैक होगा तो पॉसिबली एक सिंगल्स मैच भी हो सकता है किसी एक नए BLOODLINE के मेंबर के साथ jey uso का, और उसके बाद jimmy uso का रिटर्न हो सकता है, वो jey uso को बचाने के लिए आ सकते हैं एंड ये सारी चीज़ें हो सकती है भाई समर स्लैम से पहले, ताकि समर स्लैम में एक two on two tag team match हो सके। तो प्रोबेबली ये चीज़ होगी, अभी के हिसाब से लाइकली यही लग रहा है कि अगर समर स्लैम में टैग टीम मैच है तो then jimmy uso इसके पहले ही वापस आएंगे, वरना फिर कोई सेंस ही नहीं बनेगा, उनके बिना हो ही नहीं पाएगा ये मैच। खैर आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में एंड अगेन ब्लड लाइन स्टोरी को ही लेके हो सकता है एक पॉसिबिलिटी ये भी है कि जो Jacob Fatu है वो न्यू ब्लड लाइन को ना ज्वाइन करके roman reigns की ब्लड लाइन को ज्वाइन करें। ऐसा क्यों हो सकता है? ये काफ़ी एक शॉकिंग चीज़ है कई लोगों के लिए कि भाई Jacob Fatu तो नया सुपरस्टार है, वो क्यों आएगा रोमन की फैक्शन में, ये तो ओजी ब्लड लाइन है। भाई इसके पीछे का एक रीज़न है, मैं आपको बताता हूँ, और वो रीज़न ये है कि अगर आप एक डॉट कनेक्ट करोगे तो देखोगे कि जो सोलो सिकोआ वाली ब्लड लाइन है उसके अंदर टामा टोंगा के भाई आ रहे हैं, मतलब टामा टोंगा पहले आए, उसके बाद हमने देखा कि टांगा लो आए, एंड अभी हीको लियो के साथ भी WWE की बातचीत थी। मैंने आपको बताया था टामा टोंगा के आने के बाद कि हीको लियो पे भी WWE फोकस कर रही है एंड उनकी भी डील बहुत ही जल्दी एक्सपायर होने वाली है एनजेपीडब्ल्यू के साथ, तो प्रोबेबली वो भी WWE की तरफ आ सकते हैं एंड वो भी टामा टोंगा के भाई हैं, यानी कि हाकू के बेटे हैं, यानी कि जो सोलो सिकोआ की ब्लड लाइन है इसमें हाकू के बेटे आ रहे हैं। तो अभी टामा टोंगा है, टांगा लो आए, तो प्रोबेबली हो सकता है कि ये जो सिस्टम चलते आ रहा है ये भाई फॉलो करेंगे हीको लियो भी, एंड वो प्रोबेबली फॉलो करेंगे न्यू ब्लड लाइन को। तो अगर ये चीज़ होगी तो उधर चार लोग हो जाएंगे, तो then इधर आ सकते हैं Jacob Fatu. प्रोबेबली जो लोग सोच रहे हैं कि हील के तौर पे आएंगे Jacob Fatu, मे बी वो बेबी फेस के भी तौर पे आ सकते हैं। ये भी एक एक्सपेरिमेंट WWE कर सकती है, नहीं तो स्टिल काफ़ी नेम्स हैं रोमन की ब्लड लाइन के लिए। जे जिमी तो है ही है, रोमन खुद है ही, साथ में जिला फाटू आ सकते हैं रोमन की ब्लड लाइन में, नहीं तो लेंस अनोआ आ सकते हैं। तो ऐसे में भाई Jacob Fatu की भी एक छोटी बहुत पॉसिबिलिटी है कि प्रोबेबली Jacob Fatu आ सकते हैं, एंड ये इसीलिए because हाकू के बेटे सोलो की ब्लड लाइन की तरफ जाते हुए दिख रहे हैं। तो देखते हैं भाई क्या होता है। अभी के हिसाब से फिलहाल इस वीडियो के लिए बस यही कुछ अपडेट्स थी। I hope so आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो। मेरे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।